हेलो एब्रिवन देखे इस वीडियो में हम एवैलूएट करेंगे लिमिट एक्स टेन टू जीरो एक्स माइनस टैन एक्स बाइएक्स की पावर थी ओके अगर मैं यहां पर एक्स को जिरो से अप्रोच कुरूआँ तो देखे हमारी पास यहां पर क्या हो रहा है एक्स की जग जीरो ओकी तो जीरो माइनस जीरो जीरो और डिवाइड में हमारे पास क्या है जीरो तो हमारी जीरो बाइज जीरो पॉम बन रही है यहां पर ओके तो देखे इसे हम कैसे सोल्ड करेंगे यहाँ पर इसे solve करने के लिए मैं यहाँ पर L hospital rule का यूज़ करूँगा ओके बाई L hospital rule ओके तो देखे यह rule क्या है पहले यह rule समझ लेते हैं अगर हमें दी हो limit x tend to a ओके और हमारे पास function है fx by gx type और इस पर अगर हम limit apply करें तो हमारे पास form बन रही हो 0 by 0 या फिर infinity by infinity ओके तो हम इसे इस function को इस पर कार्द लिख सके है limit x tend to a fx की ज़िए f dash x और gx की ज़िए g dash x dash का मतलब differentiate with respect to x okay fx का अलग differentiate करना है gx का अलग differentiate करना है ओके तो यहां पर हमारे पास देखें अलग-अलग differentiate कर लेते हैं limit x tend to zero d upon dx क्या हो जाएगा यहां पर x minus 10x का okay और divide में हमारा differentiate किसका हो जाएगा यहां पर d upon dx x की पावर 3 का okay तो limit x tend to zero x का differentiate क्या हो जाएगा यहां पर x का differentiate 1 हो जाएगा minus 10x का differentiate क्या हो जाएगा sex square x okay divide में हमारे पास x की पावर 3 है तो इसका क्या differentiate हो जाएगा 3x की पावर 2 okay तो अभी हम x को zero से अप्रोच कर आएगे यहां पर देखें x की जिए जिरो रखुम है तो यह क्या हो रहा है हमारा 1 minus sex zero हो जाएगा sex zero की हमारी क्या value होते है sex zero की value होते है one okay तो यहां पर one minus one और divide में x है तो यह भी zero तो हमारे एक पास अभी भी क्या form बढ़ लिए है zero by zero form यहां पर okay अगर हम यहां पर x को zero से अप्रोच कर आएगे तो हमारी क्या form बढ़ रहे है zero by zero form तो मैं एक बार और यह एल hospital rule यहां पर यूज करूंगा ओके देखें अगें यूज एल hospital रूल ओके यह रूल हमने देखा यहां पर इस function पर एक बार और अप्लाई करेंगे हम इस पर ओके तो limit x tend to zero d upon dx किसका करना है हमें 1-6 square x का और divide में हमें यहां पर थरी constant है तो d upon dx किसका करना है हमें x square तो देखें हम differentiate कर लेते हैं limit x tend to zero one का differentiate क्या होगा zero और minus sec square का क्या होगा two sec x पहले power so लोगी तो two sec x हो जाएगा फिर sec का क्या होगा sec x into ten x ओके divide में हमारे पास क्या है divide में हमारे पास है 3 into x square का differentiate क्या होगा 2x ओके देखें यह हमारा two से two cancel हो जाएगा ओके अभी मैं limit apply करूँगा इसके दो function बना लेता हूँ इस complete function के ओके तो limit x tend to zero और एक हमारा function हो जाएगा यहाँ पर sec x into sec x minus sec x ओके तो यह क्या हो जाएगा sec square x by 3 और दूसरा function मैं अलग ले लेता हूँ limit x tend to zero हमारे पास यहाँ पर क्या है 10 x और divide में क्या बचा है x इसका मैं अलग function बना लेता हूँ तो यह limit हमारी किसके equal होती है limit x tend to zero 10 x by x तो यह limit हमारी one के equal होती है अगर आपको इसका proof देखना है कि यह limit हमारी कैसे one के equal होती है तो उस video का link आपको description में मिल जाएगा तो हम यहाँ पर x को zero से approach करवा देते हैं इस function में sec square zero by three minus है तो minus into यह limit हमारी किसके equal है one के तो into one okay sec zero की हमारी क्या value होती है sec zero की value होती है one तो one का, यहाँ पर sec का square है तो one का square हो जाएगा one का square और minus by three into one तो यह क्या हो रहा है हमारा minus one by three okay तो यह हमारा required value है तो यह limit हमारी किसके equal है minus one by three okay thank you guys अगर वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किजिए अगर आप चैनल पर नहीं है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर किजिए